ताइगर रॉयल बेंगॉल टाइगर जोकि हमारा नैशनल अनिमल है अगर वो ही एक्स्टिंट हो गया तो फिर क्या होगा? गविस्ट ने एक्षिन लिया और उसने अनिमल प्रोटेक्शन एक्ट लगाया इनिमल को बच्चाने का प्या क्या किया उसने नैशनल पार्क और वाइल लेफ सेंचुरी सेट अप की ठीक है अब वाइल लेफ सेंचुरी जो कि गुवर्मेंट ने बनाई है ताकि जो सारे एनिमल्स है वहां पर रह पाएं और उनके लिए गार्ड भी स्पेशल रखे गए ह ताकि उनको प्रॉपर्ली नरिष्ट किया जाए, प्रॉपर्ली उनको देखभाल की जाए, नेक्स्ट है, गवर्मेंट ने फिर हंटिंग को बैन भी किया, उनको रहने की जगा तो दी, साथ-साथ उनको उसको हंटिंग को भी बैन कर दिया, अनिमल्स की हंटिंग को, ताकि उ WWF, World Wide Fund for Nature, WWF, Full Farm क्या होगी, World Wide Fund for Nature, चीक है, तो एक और भी बनाई, People for Ethical Treatment of Animals, जिसको हम कहते हैं, PETA, P-E-T-A, PETA, और IFAW, International Fund for Animals Welfare, यह तो सब अनिमल्स की वेलफेर के लिए है, अनिमल्स की प्रोटेक्शन के लिए, अनिमल्स की प्रोटेक्शन के लिए, अनिमल्स की अनि स्टोरी पड़ी थी, रियल स्टोरी है, स्टार्टिंग में 19th century में, जब 19th century में यह माना जाता था, कि 50,000 to 1 lakh tigers हैं, हमारे इंडिया के सब कॉंटिनेंट में, और तब जो भी राजा महराजा होते थे, या फिर kings होते थे, वो क्या करते थे, tigers को माना अपनी शान समझते थे, तो जैसे ही किसी भी king को crown पहनाया जाता था, नया नया राजा बनाया जाता था, तो वो सोचता था कि भई, मैं जितने ज्यादा tiger मारूंगा, उतने ज्यादा मैं famous कहलाऊंगा, तो यह बहुत ही गलत था, बर उस time जो starting में, पुराने time में, यह एक बहुत ही बड़ी पुरा प्रेजवर, नैशनल अनिमल, तो पाया गया, सिर्फ और सिर्फ एटीन हंवर टाइगर रह गए, ओल ओवर इंडिया में, तो गवर्मेंट ने सोचा, यह तो बहुत ही गलत बात है, तो गवर्मेंट ऑफ इंडिया सेट अप टाइगर टास्क फोर्स, उसने टाइगर टास् फिर 1971 में, गवर्मेंट 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर लॉंच किया, जिसमें की टाइगर को प्रॉपरली रिजर्व में प्रोटेक्टिड एरिया में भेजा गया, गार्ज प्रॉपर प्रोवाइड किये गए, और फिर कुछ टाइम तक टाइगर का जो नंबर है वो इंक्र एर खिला करके उनको मार के चाइनीज मेडिसिन मनाया करते थे, चाइना के लोग, तो टाइगर फिर से दिखना बंद हो गए, डिसपेर फॉपरम दा सरिस्का टाइगर रिजर्व से टाइगर जो है, वो बिल्कुली खतम हो गए, फिर 2018 में, अभी रिसेंटली लास्ट काउ होगा तो नया नंबर पता चलेगा कि कितने रह गए हैं 2018 न भी दो साल पहले ही काउंट किया तो इतने नंबर आफ टाइगर्स रह गए थे तो अब यह कह रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ गवर्मेंट के सब्पोर्ट से कुछ नहीं होगा लोगों को भी पीपल और शुड़ और यह नहीं है तो यह हमने पढ़ था उसके बाद हमने पढ़ था कि पीपल हुड़ डिपेंड अनिमल कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अनिमिल्वेंड करते हैं अगर आप देखते हैं कि मदारी उनके पास मंकी और बिर्स होते हैं वह गलीगड जाके street performance दिलवाते हैं, वो monkeys और beards को training देते हैं, उनको train करते हैं कि आप लोग ऐसी performance करिए, जैसा जैसा आपको बोला जाएगा आप ऐसा ऐसा उनके साथ करिए, तो लोग खुश हो करके उनको फिर money देते हैं, ऐसी snake charmers जो सपेरे होते हैं, वो snakes को bean बचा के उनको influence करते हैं, वो sway करते हैं, ठीक है ना, आप सुनते ही होंगे, movies बगरा में देखते होंगे, जो सपेरे होते हैं, वो snakes को आगे bean बचाते हैं, और फिर वो sway करते हैं, सर्कस में भी लॉइन, elephants और horses को training दी जाती है, ठीक है, जैसे आप देख सकते हैं, सर्कस में क्या होता है, बीर बॉल के उपर बैठा है, elephant फुट बॉल से खेल रहा है, और ये lion जो है, वो ring से निकल रहा है, ऐसी training दी जाती है सबको, तो इस सब के बारे में हमने पढ़ा था कभी कभी क्या होता है, थे animals को बहुती गलत तरीके से, ट्रेट किया जाता है, और कभी कभी तो जो ये न मदारीज है, इनके पस तना पैसा नहीं होता, इनको इतनी money or niegoan नहीं कर पाते हैं, तो ये animals को इतने अच्छी तरह से खाना पिना नहीं दे पाते हैं, तो animals को अंडर under-nourished रहा जाते हैं मतलब वह इतने अच्छी उनकी पालन पोशन नहीं होपाता तो इतने तंदुरुस्त नहीं होते हैं आपने फ्रेंट जिल केसा शेयर कर रहाती तो जिल जो है, अहाना को समझाती है, कि अहाना आगर आपको ही, अपने घर से निकाल करके, ऐसी ही, किसी जगह पर ले जाये जाये, आपको बोला जाये, कि आप ट्रिक दिखाईए, तो आपको कैसा लगेगा? तो अहाना ने बोला कि मुझे तो बिल्कुल भी एच्छा नहीं लगेगा तो जिल बोलती है कि तो आप सोचिए कि एनिमल्स को अच्छा लगता होगा क्या आपको ये पता है कि एनिमल्स को कितने गलत तरीके से ट्रीट किया जाता है उनको मारा भी जाता है, उनको खाना पीना भी नहीं दिया जाता है, उनको रखा गहां जाता है, देखिए, तो वो next morning जाके circus, भी start होने से पहले morning में जाके देखते हैं कि animals को कैसे रखा जाता है, तो देखते हैं कि animals को विचारों को छोटी सी cage में रखा जाता है, इतने पढ़ा था वहां आप इंफॉर्म किया जाए और फिर से मैं यहां आज के बाद कभी नहीं आओंगी सर्कस तो इस इस वाल अबाउट दर चैप्टर एंड इस वाल बाउट दर अहाना एंजिल स्टोरी तो आयोग आप सबको समझ में आया होगा तो आपको अच्छे से समझ मे जाओंगी इसके फिलप्स आपको फिलप्स आने चाहिए क्योंकि आपने चप्टर अच्छी से समझा है यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन प्रात करने के लिए खेप्या बेल बिटन दबाएं और चैनल और चैनल ओप एड़ का सब्सक्राइब। समय जबाएं चाहिए जया है तुक्राइब के लिए टप्राइब।